प्यारे ये निर्गुड जीवन बड़ा खट है भजन बड़ाई सुन्दर है तन की चादर पुरानी हुई बावरे अब नया रंग खड़ाने से क्या फाइदा करपतन कर्म कादाग धोया नहीं रोज गंगा नहाने से क्या ये तो बास सही है जब ब्रद हो जाएं कितनी भी बीटी पालर गलाल है नहीं नहीं हो सकते पाप करें और गंगा में नहाएं डुकी लगाएं पाप धुल जाएं ऐसा नहीं हो सकता हमारे भारत के सांस्वित में गंगा महान है गंगा का जल पवित्र है सांती देने वाला है पापो को दूर करने वाला है लेकर ये नहीं जो तुने किया है कर पतन कर्म का दागद हुआन है पुरे कर्मों का पतन अच्छे कर्मों से दिन संगर्स का सुंदर बड़ा ही सुंदर बताया एक दिन मिट्टी ने मटके से पूछा मैं भी मिट्टी और तू भी मिट्टी परन्तु पानी मुझे बहा ले जाता है और तुम पानी को अपने में समा लेते वह तुमें गलावी नहीं पता ऐसा क्यों मटकास कर बोला भहिया यह सच है का तू भी मिट्टी और मैं भी मिट्टी हूँ पर मेरा संगरस अलग है पहले मैं पानी में भीगी पैरों से गूथा गया फिर खुमार के चाक पर चला धापी की चोट आग की तपन यह सब कुछ मैंने सहन किया तंगरस जहल ने तंगरस जहल कर ही मैंने पानी को अपने में रखने की यह तागत पाईया भी ऐसे ही मंदिर की सील्डियों पर चड़े तो पत्तर ने मूर्थी के पत्तर से पूछा भाई तू भी पत्तर मैं भी पत्तर पर लोग उमारी पूजा करते हैं मुझे पैरों से रोंते हैं बिना ध्यानतिये चलते हैं ऐसा के मूर्थी के पत्तर ने उतर दिया क्या तु मेरा संगरस नहीं जानता मैंने इस शरीप्र कितनी शेहनियां का प्रहार सही है, कितनी चोट जी ली है, मुझे कही बार गिशा गया, मारा संगर्स पीडा सहकर ही इस रूप में आया हूँ, संगर्सों की भट्टी में तपकर ही जीवन प्यारे स्वर्ण बनता है, इसलिए आलोचना में छिपा हुआ सत और प्रसंसा में छिपा हुआ जूट यद मनस्त समझ जाए, तो आदी समस्याओं का समाधान अपने आप ही हो जाए, जो जीवन में संगर्स करते हैं न, जो कर्म करते हैं, जो महनत करते हैं उन्हें आवश्य अपने जीवन में अपने लचकी प्राव्ती हुती है, इसलिए ध्यान देना इस भजन को सुनकर अपने जीवन में उतारना क्योंकि सुनकरके जब तक आप अपने जीवन में परवत्न नहीं लाओ गए बदलाव नहीं लाओ अरे आप भागवा सुनते हो कराते हो अरे ये कहानिया ये इत्याज तो हमने नजाने कितनी बार सुन लिए और सुन रहे ही लेकिन प्यारे मेरा एक ही कहना है भागवा सुनने के बाद अगर हमारे जीवन में परवत्न नहाए बदलाव नहाए तो वो भागवा सुनना वो ससन सुनना वो कराना बेकार है विर्थ है किसी काम का नहीं है जीवन में बदलाव है जीवन में परवर्तन है ही भाग आता है आए इस भजन के द्वारा सुनते हैं शिराद आतो लीजे मेरे भजनों के ब्रह्यों ये तनकी चादर प्रहनी हो गई इस पर नया रंग चड़ाने से कोई फैदा नहीं होने वाला है क्योंकि ये शरीर नाश्वान है और आत्मा अमर है भ्यान रखियेगा तनिती चादर पुरानी हुई बाबुरे अब नया रंग चड़ाने से क्या फाइदा कर्पतन कर्म का दाग दो या नहीं रोज गंगा नहाने से क्या फाइदा रोज गंगा नहाने से क्या फाइदा प्यारे हमारे भारत की सांजिंती में गंगा महान है लेकन ये नहीं के पाप करते रहें और गंगा में डुकी लगा दे पाप दुल जाए नहीं कर्पतन कर्म का दाग धोया नहीं क्योंके बुरे कर्मों का पतन अच्छे कर्मों के द्वाराई होगा जो कर्म किया उसका फल भोग नहीं पड़ेगा कोई मैट नहीं सकता है कर्म दुनिया से अपनी छिपा जाएगा उनकी नजरों से छिप कर कहां जाएगा कर्म दुनिया से अपनी छिपा जाएगा उनकी नजरों से छिप कर कहां जाएगा कर्म जैसा किया वैसा भरना पड़े दुख के आंसु बहाने से क्या फाइदार प्यारे करम जैसा किया है वैसा वरना पड़ेगा फिर रोने से कुछ सोने वाला नहीं है गरगी रश्टी में प्रभु का भजन ना करे रोगी हो करके भोगी का चिंतन करे गर की रश्टी में हरी का भजन ना करे लोगी हो करके भोगी का चिंतन करे मन से माया का परदा हटाया नहीं रोज माला घुमाने से क्या फाइदा प्यारे उस माला को खेरने से कुछ सोने वाला नहीं है राम नाम जपना पराया माल अपना ऐसी व्रती से ऐसे मन से कुछ सोने वाला नहीं है हाँ अपनी हस्ती को जिसने मिटाया नहीं प्रेम भक्ती में मश्ती में खोया नहीं हरी के नाम पर जिसने अपने को मिटा दिया अपना सब कुछ नोचावर कर दिया हरी के नाम पर उनी का नाम है प्यारे हाँ अपनी हस्ती को जिसने मिटाया नहीं प्रेम भक्ती में मश्ती में खोया नहीं खुद तो धर्म के पत पर चलाना कभी खुद की पूजा कराने से क्या फाइदा तन की चादर पुरानी हुई बावरे अव नया रंग चड़ाने से क्या फाइदा कर पतन कर्म का दाग धोया नहीं रोज गंगा नहाने से क्या फाइदा रोज गंगा नहाने से क्या फाइदा रोज गंगा नहाने से क्या फाइदा हाँ तो लीजिये मेरे भगुत प्रेमियो बड़ी सुंदर बात बताई गया भगवान कहते हैं पैसा कमाना पाप नहीं हैं लेकिन जो पैसे को कमाते समय प्रभु को भूल जाते हैं वहीं सबसे बड़ा पाप आप कोई भी काम करो भगवान का नाम लेकर के करो क्योंकि जब देता है तो वो छपड़ भाड़ के देता है लेकिन जब लेता है तो चमड़ी उधेर लेता है क्योंकि देने वाला भी वही है और लेने वाला भी वही अरे जो लिया यहीं से लिया और जो दिया यहीं से लिया क्या हम कुछ साथ में लेकर क्याए थे क्या लेकर के जाएंगा जो हम पैसा पैसा करती रहते हैं लेकिन प्यारे इस पैसे से हर कोई वेस्टू नहीं मिल सकती हर एक चीज नहीं मिल सकती पैसा जरूरी है लेकिन पैसे को हमें इतनी एहमियत नहीं देनी चाहिए जितना हम आज की जमें में इस पैसे को अपना सब कुछ मान चुके हैं तो क्या बताया है भजन के द्वारा गोर करिएगा शुनिये इस नेकुल भजन के द्वारा बड़ी सुंदर बात कही है कमी में कमाई लेओ हीरा चाए मोती कपन में जेव नहीं होती ब्यारे कमाई लेओ हीरा चाए मोती कपन में जेव नहीं होती कमाई लेओ हीरा चाए मोती कपन में जेव नहीं होती और दिहान करना दोलत से क्या मिलता है और क्या नहीं मिल सकता अरे दोलत लड़का दे सकती पर पुत्र दिलाना मुश्किल है दोलत नो कर दे सकती पर सिवक पाना मुश्किल है अरे दोलत अरत दे सकती पर पत्र नी पाना मुश्किल है दोलत अरत दे सकती पर पत्र नी पाना मुश्किल है दोलत बिश्टर दे सकती पर नीद कभी ना ला सकती कमाए लिओ धीरा चाएं मोदी कपन में जेव नहीं होती कमाए लिओ धीरा चाएं मोदी कपन में जेव नहीं होती प्यारे, दोलत से आपको लड़का मिल सकता है, लेकर पुत्र नहीं, दोलत से आपको विष्टर मिल सकता है, लेकर नीद नहीं, सब्दों पर गौर करिये है। और क्या बत्ताया है। अरे, एनक मिलती दोलत से पर निन कहां से लाओगे। रोटी मिलती दोलत से पर भूग कहां से लाओगे। हाँ, एनक मिलती दोलत से पर निन कहां से लाओगे। लोटी मिलती दोलत से पर भूग कहां से लाओगे। दोलत से पर आम मिलेंगे पर तागत ना ले पाओगे। शुक दिलाए भी ये दोलत स्वांति नहीं दिलाती। कमाए लेओ हीरा चाए मोधी कपन में जेव नहीं होती। कर दोलत से लाओगे। कुछ पैसे में जाकर सज्जनों दोलत से लाओगे। जहर भी ले आओगे। हाँ पीश करोड में भी अमरत की भून एक ना पाओगे। हाँ कुछ पैसों में जाकर सज्जनों जहर भी ले आओगे। बीश करोड में भी अमरत की भून एक ना पाओगे। दोलत गीता दे सकती पर ज्यान नहीं दे सकती है। अरे दोलत मंदिर दे सकती पर भवन नहीं दे सकती। कमाई लेओ धीरा चाएं होती कपन में जेव नहीं होती। हाँ तो मेरी भक्तों दो दिन की जिंदगी है क्यों गुमान करते हो। मगर जब वो काल अपनी चाल को चलाता है तो वो किशी की नहीं मानता। एक गाउं में बड़ा पैसे वाला बड़ा धन दौलत वाला एक मुखिया जी रहा करते थे। बड़ाई चारो और उनका नाम चलता था। गरीव लोगों की जमीन को चीना करते थे। पुल्स बालों को भी अपना लिया करते थे। मगर जब समय आता है तो समय किसी की नहीं मानता। धीरे धीरे उमर ढल गई। एक दिन समय अनुसार किसी कंस के सामने उस कंस के सामने किसी कृष्ण जनम ले लिया। तो मुखिया जी के पीछे पड़ गया। पड़ जाता है। तो जैसे ही पुल्स वाले आते हैं सरकार चेंज हो जाती है। तो मुखिया जी को घर से पकड़ कर ले गए कोई लोग उन्हें रोक नहीं पाए। मारते घसीटते ले गए सब लोग हसने लगे। मुखिया जी की एक भी बात नहीं चल पाई। इसी तरह जो इस काया में मुखिया बैठा है। इस माटी के पतले में जो मुखिया बोल रहा है। उससे यम के दूद फकड़ने आएंगे तो कोई भी रोक नहीं सकता। कुछ भी उपाई कर ले बंदे जिस दिन कालवली अपनी चाल को चलाता है तो किशी की नहीं चलती। इसलिए सुनिएगा इस भजन के माधम से। काउ दिन आबें यमके दूद पकड़ी तो इस पल में ले जाएंगे। पलो में ले जाएंगे पकड़ी तो इस पलो में ले जाएंगे। काउ दिन आबें यमके दूद पकड़ी तो इस पलो में ले जाएंगे। ले जी तो इस पलो में ले जाएंगे। आरी घर भैया सब मिल कर तेरी डोली सजाएंगे गर भैया सब मिल कर तेरी डोली सजाएंगे करी करी आति जनम से तेरी आशुबा आएंगे काहू तिन आवे युमा के दूत पतड तो ही पल में ले जाएंगे करी करे तेरी आति आति एंगे तेरी आति एंगे मरगट बीच में चितां बना कर तुझे जलाएंगे मरगट बीच में चितां बना कर तुझे सुनाएंगे गर के बेटां खास जो होंगे वो अगनी लगाएंगे काउ दिन आवे यम के दूत पकड़ी तोई पल में ले जाएंगे काउ दिन आवे अरे तेरे दिन तक यादि करेंगे फिर तोई भोलाएंगे तेरे दिन तक यादि करेंगे फिर तोई भोलाएंगे रो रो कर तेरी जनम की गाता सबे सुनाएंगे काउ दिन आवे यम के दूत पकड़ी तोई पल में ले जाएंगे हो पलो मेले जाएंगे पकड़ी तोई पल मेले जाएंगे काउ दिन आवे यम के दूत पकड़ी तोई पल में ले जाएंगे काउ दिन आवे यम के दूत पकड़ी तोई पल में ले जाएंगे काउ दिन आवे यम के दूत पकड़ी तोई पल में ले जाएंगे हाथ मेरे ससंग के प्रेमियों चलते हैं ससंग हम प्रवेश करते हुए ये जीवन एक कुमार की गड़े की तरह है जैसी की कुमार उस गड़े को पका करके बना करके लाल करके देता है उसे खरीद करके लाते हैं बड़ा सीतल जलो होता है उसके कुछ लोग उस गड़े का ख्याल नहीं रखते याद नहीं रखते ध्यान नहीं रखते उसे ब्यर्थ में डाल देते हैं सोचकर सोचिए वो कुमार कितनी मेहनत करके तुम्हें देता है धंडा जल पीने के लिए उसे भूल जाते हैं आज का ये मद मोज मस्ती करने में बिजी हो जाते हैं इसी तरीके से ये जीवन का गड़ा है प्रभू ने हमें दिया है अगर हम उस प्रभू को भूल जाएं तो ये नर्क से कम नहीं है जीवन नर्क में गर्क होना पड़ेगा क्योंकि जिसने जो दिया उसे भूलना मत किसी के करज को भूलना ना चाहिए क्योंकि ये इस्वर का करजा है हमें इस दुनिया दिखाई है इनसान का जनम दिया है इनसान के रूम में हम आई हुए है उसे भूल जाएं तो ये अच्छी बात नहीं है इसलिए कभी बता रहे हैं इस भजन के माद्यम से सुनियेगा ही रासो जनम तुने पायो करिबाइदा प्रभू से आयो दिन रात करे तु कमाई ना प्रभू को भजन तुने गायो ही रासो जनम तुने पायो करिबाइदा प्रभू से आयो दिन रात करे तु कमाई ना भजन प्रभू को गायो और ये जीव जब गरम मास में होता है मन मुत में होता है तो प्रभू से कहता है प्रभू मैं तुमारा भजन करूँगा मगल लेकन बाहर आने के बाद भूल जाता है आरी गरम मास में लटका उल्टा करता प्रभू से बिनती है हाँ गरम मास में लटका उल्टा करता प्रभू से बिनती है मुझे को प्रबु जी बाहर निकालो गिनता हर रोज गिनती है बासमे को तुने भुलायो करिबाइदा प्रबु से आयो दिन रात करे तु कमाई ना भजन प्रबु को गायो ही रासो जनम तुने पायो करिबाइदा प्रबु से आयो दिन रात करे तु कमाई ना नाम प्रबु को गायो और जुनको तु अपना अपना कहता है वो एक दिन तेरे साथ जा करेंगे सुनिएगा आरे मोह माया में फस कर बंदे क्यों तू करता दंगा है मोह माया में फस कर बंदे क्यों तू करता दंगा है जिनको तु अपना कहता है वो यी करेंगे नंगा है तू माया को मद छायो करिबाइदा प्रभू से आयो दिन राच तु करें कमाई ना नाम प्रभू को गायो ही रासो जनम तुने कायो करिबाइदा प्रभू से आयो दिन राच तु करें कमाई ना नाम प्रभू को गायो और बताते हैं कभी ये सोने जैसी काया कंचन जैसी काया एक दन मिट्टी में मिल जाएगी कंचन सी ते ने काया पाई समय बची तेरी थोरी है हा कंचन सी ते ने काया पाई समय बची तेरी थोरी है एक दिना मरगट में बंदे भुख जागी तेरी होरी है तेने धर्म नहीं करी पायो करी बायता प्रभू से आयो दिन राति करे तु कमाई ना नाम प्रभू को गायो ही रासो जनम तुने पायो करी बायता प्रभू से आयो दिन राति करे कमाई ना नाम प्रभू का गाया ना नामो प्रवु का गाया मेरे सर्जनो ये मिट्टे का शरीर मिट्टी में ही मिल जाएगा क्योंकि पांच चत्तों से बना हुआ एक विप्ती शिकार फिरनी के लिए जंगल में गया वहाँ उसने एक हिरनी को देखा उसके साथ छोटा था बच्चा था उसे हिरनी के साथ एक छोटा सा बच्चा था शिकारी दोड़ा हिरनी डरकर के जंगल में छिप गई बच्चा पकड़ा गया शिकारी बच्चे को लेकर के चला तब हिरनी भी निकल आई और बच्चे के श्नी अवस वह भी पीछे पीछे उसके चलने लगे आज पुत्र मोह के एक अरण उसकी आँखों से आशू बहने लगे शिकारी उस बच्चे को अपने गाउं में लेकर के आगया लेकर क्या होता है कि वो हिरणी भी वेचारी रूती भी लगती हुई उसके पीछे आगया आज उस शिकारी ने जब उस हिरणी को देखा उसके आँखों से आशू चल रहे हैं वो वेचारी रो रही है उसने दिल में वेचार किया एक माहे और एक माहे बच्चे को अगर मैं माह से दूख कर दूँगा तो मुझे बहुत बड़ा दूश लगेगा पाप लगेगा इसके आत्मा मेरे उपर अगर पड़ गई को मेरा सर्मास हो जाएगा उसे दया आ गई और उसने उस बच्चे को इहनी के पास छोड़ दिया और प्रणाम किया ही माह आप अपने बच्चे के साथ निडर हो करके हाँ से जिंगल में जाईए मैं आपसे कुछ नहीं करूँ उस शिहरणी ने मेरे सज्जनों उस सिकारी को आशीरबाद दिया और बच्चे को लेकर वो वहाँ से चली गई उसने सुपन में देखा कि कोई कह रहा है इस दया के फल सरूप तुम्हें बादसाही बिलेगी सिकारी ने सुपन में क्या देखा कि कोई कह रहा है आपने जो दया की है ना जो कार किया है उसके बदले में आपको बादसाही बिलेगी आगे चल करके बताया जाता है कि गजनी बादसा हुआ था इस दुन्या में कोई भी किसी का नहीं है हम अपना अपना ये मेरा वो मेरा में लगे पड़े हैं लेकर सब यहीं रह जाएगा कुछ दूसरों के लिए जियो कुछ दूसरों के लिए करो कुछ उदारता कुछ अच्छे अच्छे काम दुनिया में करके जाओगे तो दुनिया वाले तुम्हें याद करेंगे आईए सुन्ते हैं इस बहजन के दौरा हाँ तो आप सभी आनद ले रहे हैं संगीत और ससंग के महा संगम के दौरा जो निर्गुल भजन ससंगी भजन चितावनी भजन ये मिट्टी का खिलोना है और एक दिल मिट्टी में ही मिल जाएगा हमारा तुम्हारा सबका सरीर पांच तत्तों से बना हुआ है और उन्हीं पांचों तत्तों में मिल जाएगा आकास जलवाईव जो पांच तत्तों है उन्हें पांचों तत्तों में ही मिल जाता है और क्या बता है कभी निसनेगा अरे मान मेरा कहना नहीं तो पच्चताएगा मिटी का खिलोना मिटी में मिल जाएगा अरे मान मेरा कहना नहीं तो पच्चताएगा मिटी का खिलोना मिटी में मिल जाएगा बेटा बेटा क्या करता है बेटा बेटा क्या करता है बेटा तेरा एक दिन पड़ोसी हो जाएगा मिटी का खिलोना मिटी में मिल जाएगा मान मेरा कहना नहीं तो पच्चताएगा मिटी का खिलोना मिटी में मिल जाएगा हम पहते ही है मेरा बेटा बेटा भी एक दिन पड़ोसी हो जाएगा प्यारे पड़ोसी पड़ोसी क्या करता है पड़ोसी तो एक दिन जला के चला जाएगा मिटी का खिलोना मिटी में मिल जाएगा मान मेरा केहना नहीं तो पच्चताएगा मिटी का खिलोना मिटी में मिल जाएगा इनको तुम अपना अज समिट पेटे हो पड़ोसी भी एक दिन जला के तुम्हें राख कर देगा छोड़ करके चला जाएगा समसान और क्या बताया है बेटी बेटी क्या करता है बेटी बेटी क्या करता है बेटी तेरी एक दिन जमाई ले जाएगा बेटी तेरी एक दिन जमाई ले जाएगा मिठी का खिलोना मिठी में मिल जाएगा मान मेरा कहना नहीं तो पच्च चाएगा मिठी का खिलोना मिठी में मिल जाएगा ना बेटी ना बेटा प्यारे ना धम ना दौलत यह हमेशा साथ रहने बाले ने तब यहीं बड़ा रह जाएगा यहीं आपकर के इंसे विलाब को होता है और यहीं के साथ न बंदन तूट जाते हैं दौन दौलत तेरी कोठी बंग ले दन दौलत तेरे कोठी बंग ले इससे मोहत छोड़ दे पग ले आँ इससे मोहत छोड़ दे पग ले सब कुछ तेरा एक दिन यहीं पर रह जाएगा मिटी का खिलोना मिटी में मिल जाएगा मान मेरा कहना नहीं तो पच्चताएगा मिट्टी का खिलोना मिट्टी में मिल जाएगा